24 दिनों तक कीमतें स्थिर रहने के बाद एक बार फिर से पेट्रोल-डीजल की तेजी का मीटर घूमना शुरू हो गया है। 28 सितंबर से दोनों ईंधनों की कीमतें फिर से बढ़ना शुरू हो गई है। अब फिर से पेट्रोल-डीजल की महंगाई का झटका लोगों को लगना शुरू हो गया है। जानकार मान रहे हैं कि आने वाले दिनों में पेट्रोल और डीजल के दाम और बढ़ सकते हैं। महंगाई के दौर में ईंधन आम आदमी को हलाकान करने की दम लेगा।
10 जुलाई को पेट्रोल एक सौ छह रुपये तिहत्तर पैसे प्रति लीटर और डीजल पंचानवे रुपये इक्यासी पैसे प्रति लीटर पर चल रहा था। 12 जुलाई से लेकर 3 सितंबर तक दोनों ईंधनों की कीमतें स्थिर रही और 4 सितंबर को एक बार फिर से पेट्रोल बढ़कर एक सौ सात रुपये दो पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया। 28 सितंबर दाम और बढ़े। दो दिन बाद यानी 30 सितंबर को यह फिर झटका देते हुए एक सौ सात रुपये बयालीस पैसे व डीजल पंचानवे रुपये अठहत्तर पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया। इन 24 दिनों में पेट्रोल जहां 40 पैसे महंगा हो गया, वहीं डीजल एक रुपये छब्बीस पैसे बढ़ गया। लोगों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ने से बजट बिगड़ रहा है। महंगाई से पहले से ही जनता त्रस्त है। घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था। जरूरी खर्च में कटौती करनी पड़ रही है। अब पेट्रोल की बढ़ती कीमत से मुश्किलें और बढ़ती जा रही है। निजी कंपनी में काम करने वाले विनय चौधरी ने बताया कि सैलरी में बढ़ोतरी नहीं हुई है, जबकि महंगाई कई गुना बढ़ गई है। सरकार को इसका भी ख्याल रखना चाहिए। यही हाल रहा तो लोगों को घर चलाना मुश्किल हो जाएगा। जानकारी के अनुसार जिस तरह से पेट्रोलियम पदार्थों की कीमत लगातार बढ़ रही है, उससे लग रहा है कि पेट्रोल-डीजल की कीमत अभी और बढ़ेगी। लोगों का कहना है कि सरकार को महंगाई कंट्रोल करना चाहिए, न कि अपना खजाना भरना चाहिए।